प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रहना की उपस्तिती में आज विजेपूर से कॉंगर्स के कई दिगर्ज नेताओं ने थामा भाजपा के साथ शुपईया में आतकवादियों की पुक्ता जानेकरी के चलते लगाया गया कॉड़न और सच ऑपरेशन अगर स्टेट असेंबली डिजॉल्व नहीं की तो जाएंगे सुप्रीम कोट नेशनल पैंथर पार्टी चेर्मेन हर्श देव सिंग ने कहा तो पैंथर पार्टी सुप्रीम कोट में जाएगी और सिस्पेंशन जो असम्बली की हुई है उसको चुनोती देगी इस एसम्बली को काईदा और कानून के मताबिक सम्विधान के मताबिक डिजाब करने की मांग करेंगे कल देर रात को काजी कुट में CRPF की 130 बटैलियन में बीशन आख दिखी गई किसी के भी हाता हत होने की कोई खबर नहीं सूत्रों के हवालों से आम्स और अमिनिशन गोडाउन में लगी थी आख शपईयां में 18 साल के युवा को वादियों द्वारा अगवा कर गोली से च्छनी कर दिया गया एक और 25 वर्षे सिवलेंड के गुमशुदा होने की भी खबर आई सामने सोशल मीडिया में युवा को च्छनी करने की वीडियो कोई वाइरल यह निकला था घर से जब रात देर तक गर नहीं आए तो हमने इसको डूणने की पूरी कुशिश की इसके दोस्तों से बाद भी की लेकिन किसी से कोई राब्दा नहीं हुआ और किसी ने कोई जवाब भी नहीं दिया अध्लास्टर हमने प्लिस स्टेशन फोन किया तो लोगों ने बहुत हमें एक डेड़ बाड़ी मिली है तो फिर मैंने फेस्बुक खोला तो फेस्बुक मैंने अपने बाई की डेड़ बाड़ी देखी अमरिसर में जाकिर मुसा के दिखने के बाद से पंजाब में हाई अलर्ट जारी अमरिसर में जगा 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 लगाएगे जाकिर मुसा के पोस्टर्स इसी के बाद से खालिस्ता नाई S.I.S. लिंक की बाद भी सामने आ रही है आज देश के साथ साथ जम्मू में मनाई गई गोपा अश्टमी लोगों ने गोशाला जाके गाएं की पूजा की स्टेट हुमेन रैट्स कमिशन ने आज किश्मीर के कई बड़े प्राइवेट स्कूल को नोटिस भेजा नोटिस में स्कूल्स को एड्मिशन प्रोसीजर की डिटेल से लेकर गरीबों के लिए कोटे की जानकारी देने को कहा बहु चर्चित कठुवा केस में पीडित पक्ष ने महीला वकील दीपिका राजावत को केस से हटाने की रखी अर्जी को कोट ने किया मनजूर डोगरा सदर सवा के मेंबर्स आज गुवर्नर सत्यपाल मलिक से मिले मिलकर सवा की तरव से चल रहे कारें के बारे में की चर्चा मीटिंग के दोरान सवा're के ममबर्स ने परतेश में रह रहे इल्लीगल माइगरेंट्स के मुद्धों पर भी विचार करने को कहा कुपवाड़ा के केरन में कल देर शामें एक सड़क हाथसे में घायल हुए पुलिस के डियाइसपी बोधराज को आज इलाज के लिए एम्स एयरलिफ्ट किराया गया बोधराज और उनके अन्य साथी केरन में इलेक्शन ड्यूटी पर थे तेनाथ डिवकॉम जमू संजीव वर्मा की तरफ से आज उनके दफ्तर में जमू संभाग के सभी डेपीटी केमिशनर्स के साथ एक मीटिंग की अधिक्ष्टा करते हुए सिक्योर्टी फोर्षिस के लिए स्टेट लैंड आइडेंटिफाई करने को कहा पुन जिले की तसील सोरन कोट में 17 नवंबर से मद्दान होने हैं जिनके लिए आज सूरन कोट से सभी पोलिंग बूतों के लिए पार्टीज को रवाना कर दिया गया रियासी मुनसिपल कमेटी के लिए भाजपा के जीते हुए पार्षदों ने भरा चेर्मन तथा वाइस चेर्मन का नामंकन गवर्नर स्टेपल मलिक ने बसंतरत को हिदाय देते हुए कहा कि उन्हें जुनेद मट्टू को बंद को भी नहीं बोलना चाहिए था ताजा खबरों के लिए नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा